इंद्रनाथ निम्न में से कौन नागपुरी कवि कर उपनाम है? ऑप्शन नंबर पहला है प्रफुल्ल कुमार राय, दूसरा नईमुद्दीन मिर्दाहा, तीसरा महंत घासी और चौथा जो ऑप्शन नंबर है अनूप राय। तो इन चारों ऑप्शन में से इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर जानने के लिए इस पूरे वीडियो को देखें। हुआ उसे भूल कर, जो हुआ उसे भूल कर अपनी दुनिया में नया कदम रखना। ये दुनिया है बड़ी बेरहम, ये दुनिया है बड़ी बेरहम दोस्त, लेकिन तुम अपना मंजिल पर नज़र रखना। तो इसी के साथ आपका स्वागत है AD Jharkhand classes में। और आज AD Jharkhand classes के द्वारा बहुत ही VVI प्रश्न नागपुरी कवि का, जो आप लोग बोल रहे थे पार्ट 3 की कब आएगा सर पार्ट 3, तो देखिए आज पार्ट 3 आ गया है। और आप लोगों ने अभी तक पार्ट 2 और पार्ट 1 अगर नागपुरी कवि का वीडियो जो महामैराथन क्लास चल रहे हैं ये कवियों का, तो नहीं देखे होंगे तो ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलिए हम अभी पार्ट 3 जो 23 नंबर सेट है नागपुरी सेट, तो ज़रूर इसे देखें ताकि यह एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और हाँ, यह जो तैयारी कराया जा रहा है स्पेशल फॉर JPSC और 11th JPSC और देखिए jssc cgl जो अभी एग्ज़ाम होने वाले हैं, ठीक है। और यह 12th level और 10th level पर भी जो है बहुत ही ज़्यादा उसके लिए भी इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए हम अभी क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, है ना। ये नागपुरी सेट 23 है। चलिए तो क्वेश्चन है 126 नंबर क्वेश्चन है। 125 तक पार्ट 2 में हो चुका है और 80 तक हुआ था पार्ट 1 में, तो वो ज़रूर दोनों वीडियो देख लीजिएगा, है ना। चलिए 126 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है देख लीजिए थोड़ा सा। निम्न में से कौन नागपुरी कवि कर गांव भूसरो जिला रांची में है? ठीक है, निम्न में से कौन नागपुरी कवि कर गांव भूसरो जिला में है? देखिए यहाँ कवि होगा, देखो छूट गया है। ऑप्शन नंबर पहला है श्री लक्ष्मण राम गोप, दूसरा श्री लोहरा उरांव, तीसरा वैद्यनाथ अधिकारी, चौथा श्री ललित उरांव। तो इन चारों ऑप्शन में से इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2, यानी कि श्री लोहरा उरांव कर गांव का नाम क्या था? भूसरो, ठीक है, और जिला रांची। तो यहाँ दो का क्वेश्चंस आपके कवर होते हैं। अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछे कि जो श्री लोहरा उरांव का है वह कौन जिला से निम्न में से संबंधित है, तो वह रांची से संबंधित है। तो यहाँ आपको एक ही प्रश्न में दो दो क्वेश्चंस हो रहे हैं। कोई कोई विद्यार्थी लोग मैसेज करते हैं कि सर 100-100 क्वेश्चंस का ये लाइए, लेकिन ये तो कवियों का अभी मैराथन चल रहा है, ठीक है। तो जितने भी आ रहे हैं ना, बहुत ही व्यस्त समय है, व्यस्तता के साथ समय है, है ना, बहुत ही मेहनत से बनते हैं क्वेश्चंस। चलिए जितना पॉसिबल अपने से हो पाता है वो हम आपको प्रोवाइड कराते हैं, है ना। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, 127 नंबर।
27 नंबर प्रश्न देखेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। देख लीजिए, नागपुरी कवि श्री ललित उरांव कर गांव और जिला निम्न में से कौन हके? गांव और जिला दोनों पूछा है भाई, बिकॉज यहाँ भी आपके दो क्वेश्चंस हैं जो कवर हो रहे हैं, तो आपको इसमें ध्यान ही देना है, है ना। तो चलिए, पहला ऑप्शन है पोटरो सिसाई गुमला, दूसरा ऑप्शन है कसीरा रांची, तीसरा बांदू गुमला और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो है आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2, यानी कि पोटरो सिसाई गुमला, है ना। ये तो जानते ही हैं कि पोटरो गांव का नाम है, सिसाई वही है, गुमला में ही सिसाई पड़ता है। तो देखिए गांव का नाम पोटरो हो गया और जगह सिसई, और ये तो जिला है। तो यहाँ अगर आपसे पूछे कि ललित उरांव कौन से जिला से संबंधित है, तो आप अब ये भी बता देंगे, ठीक है। 128 नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 128 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? निम्न में से कौन नागपुरी कवि डाल्टनगंज पलामू के हैं? ऑप्शन नंबर पहला श्री राधा रमन प्रसाद, श्री रामेश्वर प्रसाद रामेश्वरम, तीसरा प्रोफेसर राम प्रसाद और जो लास्ट है चौथा है श्री राधे श्याम अग्रवाल। तो इन चारों में से इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 2, यानी कि देख लीजिए श्री रामेश्वर प्रसाद रामेश्वरम। ये बहुत ही VVI प्रश्न है, है ना, बिकॉज डाल्टनगंज के ज़्यादा भी कवि नहीं है, अपवाद में है, तो इनका जो है ना ये ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है, ये क्वेश्चन पूछने का चांसेस इन पर ज़्यादा रहता है, है ना। और भी आप लोगों ने अभी तक अगर क्लास नहीं किया होगा, जैसे हो गया CGL के जो प्रिपरेशन कर रहे हो, नागपुरी लोक साहित्य का या फिर लोक संगीत का हो गया, है ना, आंगना हो गया, बनकेवरा हो गया, सबका वन लाइनर और MCQ है, तो आप ज़रूर वीडियो को देखें और PDF के लिए कांटेक्ट करें, ठीक है। अगर आपको PDF का ज़रूरत हो तब, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। हाँ चलिए 129 नंबर क्वेश्चन है, खड़िया भाषा विभाग, क्षेत्रीय एवं जनजातीय भाषा विभाग तथा रांची विश्वविद्यालय रांची के प्रभारी निम्न में से कौन थे या फिर हैं? हैं अभी नहीं, मतलब रहे हैं, कौन रहे हैं, है ना, यहाँ रहे हैं होगा, तो कौन रहे हैं भाई? ऑप्शन नंबर पहला है श्री लखन साहू, दूसरा प्रोफेसर रोज केरकेट्टा, तीसरा ऑप्शन नंबर श्री राम नारायण साहू और चौथा श्री लालधर साहू। तो इन चारों में से आंसर कौन सा हो जाएगा? अरे आप लोग भी कमेंट किया कीजिए, कमेंट की बहुत ही ज़्यादा कमी होती है, है ना। वीडियो अच्छा लगे तभी कमेंट कीजिए, है ना। अगर आपको लग रहा है कि इस जो सीरीज चल रहा है इससे कुछ फ़ायदा हो रहा है तभी आप कमेंट करें। हाँ चलिए 129 का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 2, यानी कि ये जो बात है खड़िया विभाग, खड़िया भाषा विभाग और क्षेत्रीय एवं जनजातीय भाषा विभाग तथा रांची विश्वविद्यालय रांची के जो प्रभारी रहे हैं वह है प्रोफेसर रोज केरकेट्टा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर 2, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। 130 नंबर प्रश्न देखते हैं, है ना। चलिए, श्री बिंदेश्वर नाथ महादेव, श्री श्री लाल बिंदेश्वर नाथ महादेव कौन ग्राम से संबंधित हैं? ऑप्शन नंबर पहला है ग्राम कूटे जगन्नाथपुर धुरवा रांची, दूसरा ग्राम निगनी लोहरदगा, तीसरा ग्राम जो है घाघरा गुमला, या फिर चौथा कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1, यानी कि जो है श्री लाल बिंदेश्वर नाथ महादेव का जो ग्राम था वह कूटे जगन्नाथपुर, जो जगन्नाथपुर मंदिर है ना वहीं जगन्नाथपुर है और वो धुरवा है, तो उसी के आसपास एक कूटे गांव है, वहीं से यह संबंधित है, ठीक ना। चलिए ये सब VVI प्रश्न है एग्जाम के लिए, जो cgl के एग्जाम दे रहे हैं ना और 7 jpsc दोनों के लिए इम्पोर्टेंट है। हाँ, 131 नंबर प्रश्न क्या कहता है, निम्न में से कौन nagpuri kavi लोक साहित्य काल कर प्रतिनिधित्व किया है? ऑप्शन नंबर पहला है दिगंबर पाल देवघरिया, दूसरा मनोज पाल देवघरिया, तीसरा दीर्घपाल राम देवघरिया और चौथा शारदा प्रसाद शर्मा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 3 देख लीजिए, दीर्घपाल राम देवघरिया जो हैं ये लोक साहित्य काल की प्रतिनिधित्व किए हैं। ये ऐसे nagpuri kavi हैं जो लोक साहित्य काल से ही ये प्रतिनिधित्व उनका किए हैं। कौन? दीर्घपाल राम देवघरिया। और हाँ, इनका जन्म कहाँ हुआ था, जब हम आपको फर्स्ट mcq में ही जो पार्ट 1 आप अगर नहीं देखे हैं तो ज़रूर देख लें, उसमें हम बता दिए हैं कि दीर्घपाल राम देवघरिया कर कौन गांव से संबंधित आए हैं, तो आप ज़रूर बताइए। हाँ, नहीं देखे हैं वीडियो तो ज़रूर जाकर देख लें, ठीक है। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है और यह लिखा गया है जैसे कि पार्ट 1 और सेट नंबर 19 ऐसे करके लिखा हुआ है, है ना। Because जो सेट चल रहा है ना वो सेट सीरीज सेम है, जो अभी आएंगे लोक संगीत के आएंगे, लोक संगीत का उसमें टोटल होगा वीडियो, है ना, और होगा जो एक्स्ट्रा जो है 2-4 दिन के बाद, और तो डेली डेली तो वो मिक्स mcq डला ही रहा है, मिसलेनियस जो है जो आपके cgl और 11 jpsc के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना, वो चल रहे हैं। चलिए 132 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। nagpuri kavi मृत्युंजय नाथ शर्मा से मतलब कौन से उपनाम से रचना किए हैं निम्न में से? जो मृत्युंजय नाथ शर्मा के नाम पर कौन उपनाम से रचना किए हैं? पहला है नहन, दूसरा रामेश्वरम, तीसरा कविरत्न और चौथा जो है महाकवि। जो मृत्युंजय नाथ शर्मा है उनके कौन से उपनाम पर रचना रचा गया है, आ, ये रचे हैं, इनके बारे में यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो आप बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 महाकवि, है ना। यानी कि देखिए यहाँ मृत्युंजय नाथ शर्मा जो हैं ये अपने उपनाम यानी कि महाकवि के नाम पर ही ये रचना किए हैं, ठीक ना। तो ये जो जितने भी क्लास कराए जा रहे हैं ये free of cost class कराए जा रहे हैं, कोई भी फी नहीं लिया जा रहा है। आप यूट्यूब में टोटल नागपुरी लैंग्वेज का सीरियल वाइज आप प्रिपरेशन कर सकते हो। अगर आप में जोश और जुनून है, कुछ कर गुजरने की क्षमता है, तभी। बहुत सारे लोग हैं जो ऑनलाइन पैसा देते हैं, यूट्यूब देखने के लिए, फुल वीडियो देखने के लिए पैसा देते हैं, तो वैसा कुछ नहीं है, ऑल वीडियो प्रोवाइडेड फ्री, ठीक है। तो आप देखें, है ना। चलिए, ये जो भी सहमत नहीं हो पाते हैं, जिनके पास पैसा नहीं हो पाता है, जो विद्यार्थी के पास, उनके लिए ये बहुत ही लाभदायक है। और 90 एबव लाना चाहते हैं, 95 एबव, तो आप AD Jharkhand classes को ज़रूर ज्वाइन करें, है ना। चलिए, 133 जो है रांची कर हटिया कारखाना केकर जमीन में बसा हुआ है। रांची कर हटिया कारखाना जो है केकर जमीन में बसा हुआ है, जल्दी बताइए आप लोग, अगर आप लोग को यह पता है तो। ऑप्शन नंबर पहला है महाराजा राम सिंह, दूसरा महाराजा राम शाह, तीसरा ठाकुर एनीनाथ और चौथा कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 3 यानी ठाकुर एनीनाथ जो हैं इनके ज़मीन में हटिया कारखाना बसा हुआ है, है ना। 134 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। nagpuri kavi प्रफुल्ल कुमार राय कर माता श्री कर का नाम था? माता श्री कर क्या नाम था? ऑप्शन नंबर पहला है मनोरमा देवी, दूसरा इंद्रमणि देवी, तीसरा सुचित्रा देवी और चौथा कंचन देवी। तो वो इनके माँ का जो माता श्री का जो नाम है ये कौन है और इनका नाम क्या है माता श्री का, ये ऑप्शन में से कौन है, तो ये आप बताइए। तो इसका ऑप्शन नंबर जो है 3 यानी कि सुचित्रा देवी प्रफुल्ल कुमार राय कर मम्मी के या फिर माँ का नाम है, ठीक है। तो यहाँ देखिए हम बताना चाहते हैं आपको कि प्रफुल्ल दा एक नज़र में जो बनकेवरा भाग 1 के संस्मरण या कहानी में है, देखिए तो ये बताइए कि ये ना 10th पास कब किए थे। इनके पिताश्री का आपको यहाँ 2 होमवर्क मिले हैं, देखिए कि इनके पिताश्री का देहांत कब हुआ था ये आप बताइएगा, और ये मैट्रिक कब पास किए थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट 135 नंबर क्वेश्चन क्या है। देवल नागपुरी क्षेत्र में डॉक्टर रामदयाल मुंडा जो कि जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग के अध्यक्ष हैं, वह कब बने थे, है ना। मतलब देवल में से जो क्वेश्चन दिया गया है वो रामदयाल मुंडा है, जनजातीय एवं क्षेत्रीय विभाग के अध्यक्ष थे, तो वो कब बने थे, यह बात पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर पहला है 17 फेब 1947 यानी कि फरवरी 17 फरवरी 1947 को, या फिर दूसरा 15 जून 1881, तीसरा 16 जनवरी 1882 और चौथा है 15 मार्च 1845। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर 2 है यानी कि 15 जून 1881 में जो है इनका क्या हुआ था, वहाँ ये अध्यक्ष बने थे रामदयाल मुंडा, जनजाति एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग के, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
ये सब VVI प्रश्न है। आप अगर आपको अगर नहीं है पता तो हमेशा बोलते हैं कि जब भी AD Jharkhand classes का आप वीडियो देखते हैं तो एक पेन और कॉपी जरूर रखें। जो नहीं आता है, जिसमें आपको कुछ डाउट हो या फिर क्लियरेशन करना हो या फिर उसमें और जानकारी प्राप्त करना हो, तो आप एक होमवर्क लिखने के लिए जो देते हैं उसको लिखिए और क्वेश्चंस को लिखिए जो आपको नहीं आते हो। ठीक है, तो देखिए 136 नंबर प्रश्न क्या कहता है, डॉक्टर कुमारी वासंती कर जन्म निम्न में से कौन गांव में होलक? तो ऑप्शन नंबर पहला है, क्या चीज़ हो जाएगा देख लीजिए, अभी तो दिखाई नहीं दे रहा है, हाँ दिखाई दे दिया, दे दिया। ऑप्शन नंबर पहला है सकरा पारा, दूसरा अंकारा गुमला, तीसरा पोड़ा और चौथा डूभा रांची। डूभा रांची, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 3 पोढ़ा में। यहाँ देख लीजिए जो है कुमारी बसंती का जो गांव का नाम है वो पोढ़ा है। क्या है? पोढ़ा। अरे कोहड़ा नहीं बोल रहे हैं, पोढ़ा बोल रहे हैं। हाँ चलिए 137 नंबर प्रश्न देखते हैं अब। 100 निम्न में से कौन nagpuri kavi कर निवास स्थल खूंटी है? निम्न में से कौन nagpuri kavi कर निवास स्थल खूंटी है? ऑप्शन नंबर पहला है डॉक्टर कुमारी वसंती, दूसरा शकुंतला मिश्र, तीसरा उमेश नंद तिवारी और चौथा शिव अवतार चौधरी शिवाजी। इनका जो है उपनाम है, तो आप कभी भूलिएगा नहीं कि जो शिव अवतार चौधरी कर उपनाम का के आपको ऑप्शन दे देगा कवि रत्न, महाकवि, नहन और शिवाजी। तो आप ध्यान में ये सब बातें को रखिएगा। जैसे उपेंद्र पाल नहन का, उपेंद्र पाल नहन का जो उपनाम है नहन है, वैसे ही गिरिधारी राम गोंजू, इनका क्या उपनाम है? गिरिराज। हम लोग गिरिधारी राम गोंजू गिरिराज बोलते हैं ना, गिरिराज उपनाम है। In the same way Shiv Avtar Chaudhary का जो है उपनाम शिवाजी है। हाँ चलिए चलिए, तो ये तो पता चल गया है कि किनका स्थान जो है निवास स्थल खूंटी में है। तो आपको पता चला क्या किसका है? यस, मुझे पता चला। कौन सा है ऑप्शन नंबर भाई? तो ये जो है ऑप्शन नंबर 4 शिवाजी अवतार चौधरी शिवाजी हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नागपुरी भाषा उद्गम एवं विकास नामक किताब केकर कृति हके? ऑप्शन नंबर पहला कालेश्वर राम ठाकुर, दूसरा संत कुमार पांडे, तीसरा डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी और चौथा सुधीर कुमार राय। तो इसका इन चारों में से इसका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, कौन सा आंसर होगा, जल्दी बताइए। तो ऑप्शन नंबर जो 3 है डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी जो है नागपुरी भाषा उद्गम एवं विकास जो है यह बुक लिखे हैं। कौन? डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी। हम बता दें इनमें जो भाषा का उद्गम है ना, विशेष तरीके से ये क्या किया है याद करने, ट्रिक बता रहे हैं याद करने का, कि जो विश्वेश्वर प्रसाद केसरी है विशेष प्रकार के भाषा का उद्गम किए हैं, उपयोग किए हैं, उत्पन्न किए हैं, है ना, तो विशेष प्रकार का है ना उद्गम, है ना। चलिए नेक्स्ट, nagpuri kavi 139 नंबर प्रश्न है, नागपुरी कवि जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन किस प्रकार रचनाकार रहे? जो जॉर्ज अब्राहम, अब्राहम ग्रियर्सन है किस प्रकार कर रचना रहे? ऑप्शन नंबर पहला है व्याकरण, दूसरा भाषा वैज्ञानिक, तीसरा निबंधकार या फिर चौथा कहानीकार। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2, यानी कि ये जो है भाषा वैज्ञानिक है। कौन भाषा वैज्ञानिक है भाई? जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन जो है भाषा वैज्ञानिक है, ठीक है, है ना, भाषा वैज्ञानिक है। नेक्स्ट चलिए 140 नंबर, चैतन्य महाप्रभु निम्न में से किसका शुरुआत किए? ऑप्शन नंबर पहला है शिव भक्ति की, दूसरा निर्गुण भक्ति की, या फिर तीसरा वैष्णव भक्ति, या चौथा कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3, वैष्णव भक्ति का यह शुरू-, शुरुआत किए हैं। तो ये सब जो चीज़ें हैं ना, छोटी-छोटी चीज़ें, जो आप अगर ध्यान देना ये सब क्वेश्चंस पर, तो आपका नाम मेरिट लिस्ट में आ सकता है और आपका 961 में से एक सीट जरूर हो सकता है। तो दोस्तों आप लोग अच्छे से पढ़िए, ध्यान से पढ़िए। यह जो है ऐसा समय फिर नहीं आएगा, क्योंकि जो समय गुजरता है ना, आप तो जान ही रहे हैं कि झारखंड सरकार का क्या हाल है, है ना। तो देखिए जो भी समय गुजर रहा है वह एक रत्न के समान है, मनी के समान है। आपका मनी मनी नहीं है अभी, समय ही आपका मनी है। मनी मनी नहीं है अभी आपका। विद्यार्थी जीवन काल में खासकर यह एक साल जो है आपका जो है बहुत ही महत्वपूर्ण, 2 साल जो है बहुत ही महत्वपूर्ण टाइम है। मनी मनी नहीं, समय मनी है, याद रखिएगा। चलिए 141 नंबर प्रश्न देखते हैं अब। नागपुरी काव्य में कबीर संत का प्रभाव किस प्रकार दिखता है? ऑप्शन नंबर पहला है निर्गुण भक्ति, दूसरा मूर्ति पूजा, तीसरा शिव भक्ति और चौथा कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 1, निर्गुण भक्ति में जो कबीर साहब हैं, कबीर पंथी, उसमें बहुत सारे दोहा, दोहा हैं, ठीक है, जो कि आत्मा को प्यास को बुझाता है। वो हर एक प्रत्येक आदमी को पढ़ना चाहिए। वो जो है कबीर दोहा प्रत्येक आदमी को पढ़ना चाहिए, वो धर्म है पढ़ना, because उसमें बहुत सारे धार्मिक बात लिखे हुए हैं और धार्मिक बात कोई कास्टिज्म रिलीजन नहीं होते हैं, है ना। चलिए 142 नंबर प्रश्न देखते हैं। nagpuri kavi प्रमोद कुमार राय कौन से क्षेत्र से जुड़े हुए हैं? nagpuri kavi प्रमोद कुमार राय कौन से क्षेत्र से जुड़े हैं? ऑप्शन नंबर पहला है साहित्य से, दूसरा आकाशवाणी केंद्र से, तीसरा भोजपुरी गाना से और चौथा और लास्ट जो है, चौथा ऑप्शन नंबर क्या है, मतलब ऑप्शन लास्ट है, क्वेश्चन लास्ट नहीं है। देखिए मगही और पांचवा कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा इसका आंसर, यानी कि जो प्रमोद कुमार राय है ना, आकाशवाणी केंद्र से संबंधित हैं। अब तो आप भूलिएगा नहीं, देखिए प्रमोद कुमार राय है ना, वो आकाश से वाणी करते थे। आकाशवाणी मतलब सबको एकदम मोद, मतलब मोदक होता है ना, मीठा मीठा ध्वनि सुनाते थे। कहाँ से? आकाशवाणी केंद्र से। मैं बोल रहा हूँ आकाशवाणी केंद्र से, ऐसे जब आप रेडियो खोलते होंगे ना पहले तो ऐसे बोले, मैं बोल रहा हूँ डाल्टनगंज आकाशवाणी केंद्र से, रांची आकाशवाणी केंद्र से, है ना। तो वही सबको प्यार भरा गीत सुनाते थे। मोद, मोदक जो बोलते थे ना गणेश भगवान का, ये ट्रिक है याद करने का। मोदक से आप सम्मोहक याद करिएगा, प्रेम याद कीजिएगा, आपको याद हो जाएगा कि जो संगीत होता है प्रेम लायक होता है, ठीक है। चलिए 143 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। नागपुरी को बांसुरी की भाषा निम्न में से कौन नागपुरी बोले हैं? ऑप्शन नंबर पहला योगेंद्र नाथ तिवारी, दूसरा पीटर शांति नौरंगी, तीसरा विश्वेश्वर प्रसाद केसरी और चौथा जो है श्रवण कुमार गोस्वामी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा 143 का? तो ऑप्शन नंबर जो है 3, यानी कि विश्वेश्वर प्रसाद केसरी यहाँ जो है बांसुरी की भाषा, नागपुरी को बांसुरी की भाषा बोले हैं। अब इसको याद कैसे करेंगे भाई ट्रिक से? तो यहाँ देख लीजिए, है ना, विश्वेश्वर को ना जो बांसुरी का जो ये धुन था ना, वो विशेष प्रकार का निकल रहा था। विशेष, जैसे भगवान श्री कृष्ण बजाते थे तो कैसा निकलता था, विशेष प्रकार का निकलता था। ऐसा ध्वनि निकलता था जो कि सभी लोग जो हैं, जितने भी गांव के हैं लोग, जितने भी जीव जंतु सब हैं, उनके पास आ जाते थे, है ना। क्यों, है ना? तो ये सब बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, ये ट्रिक तो आपको याद ही हो गए होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हम लोग 144 नंबर प्रश्न पढ़ते हैं, देखते हैं क्या है। नागपुरी कवि और उनका काव्य नामक किताब कर संपादक कौन है कई? ऑप्शन नंबर पहला है सुनील कुमार लाल, दूसरा बीपी केसरी, तीसरा श्रवण कुमार गोस्वामी और चौथा जो है और लास्ट जो है विश्वेश्वर प्रसाद केसरी। तो इन चारों ऑप्शन में से इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर जो है इसका 4 यानी विश्वेश्वर प्रसाद केसरी लिखे हैं नागपुरी कवि और उनका काव्य, ठीक है, है ना। तो यानी कि नागपुरी कवि और उनका काव्य विश्वेश्वर प्रसाद केसरी लिखे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 145 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, निम्न में से कौन नागपुरी कवि नागपुरी क्षेत्र में सबसे बड़ व्यंग्यकार के रूप में नाम चर्चित आए? ऑप्शन नंबर पहला है योगेंद्र नाथ तिवारी, दूसरा ईश्वरी प्रसाद ठाकुर, तीसरा मुकुंद नायक और चौथा उपेंद्र पाल नहन। तो बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर 4 जो है उपेंद्र पाल नहन, यानी कि जो नागपुरी क्षेत्र में सबसे बड़ व्यंग्यकार जो मिला है, किनका मिला है? उपेंद्र पाल नहन का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 146 नंबर प्रश्न क्या कहता है, 46 नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन नागपुरी कवि को 2016 में 2016 में पंडित योगेंद्र नाथ तिवारी सम्मान दिया गया? ऑप्शन नंबर पहला है ठाकुर विश्वनाथ साहू, दूसरा शारदा प्रसाद शर्मा, तीसरा पंडित योगेंद्र नाथ तिवारी और चौथा पंडित मृत्युंजय नाथ तिवारी, पांचवा है बसंती कुमारी। तो बताइए बसंती कुमारी नहीं है, वासंती कुमारी है, ठीक ना, या फिर कुमारी वासंती, लेकिन हम नाम को उल्टा किए हैं, है ना। तो चलिए इसमें से आंसर, यानी कि ऐसे कौन नागपुरी हैं, नागपुरी कवि हैं जिनको पंडित योगेंद्र नाथ तिवारी सम्मान मिला है 2016 में। अगर आप लोगों को पता हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। तो ये जो है ऑप्शन नंबर 4 पंडित मृत्युंजय नाथ तिवारी को 2016 में पंडित योगेंद्र नाथ तिवारी सम्मान दिया गया है, ठीक है। 147 नंबर क्वेश्चन, nagpuri kavi कर पहिल नाटककार निम्न में से कौन है? ऑप्शन नंबर पहला है डॉक्टर सत्या गुप्ता, दूसरा कुमारी वासंती, तीसरा सुनील कुमार लाल, चौथा धनीराम बख्शी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 सुनील कुमार लाल जो है पहिल नाटककार हैं nagpuri kavi कर, ठीक है। यहाँ देख लीजिए, निम्न में से 148 नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन नागपुरी कवि सूचना एवं जनसंपर्क विभाग रांची में सेवा करत रहे हैं? रहे होगा, है ना, मतलब करत रहे जो हैं सूचना एवं जनसंपर्क विभाग में रांची में वो कौन सेवा कर रहे थे? निम्न में से वह कौन नागपुरी कवि हैं? तो ऑप्शन नंबर पहला है श्रवण कुमार गोस्वामी, दूसरा सतीश कुमार राय, तीसरा सुधीर कुमार राय और चौथा मुकुंद नायक। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 मुकुंद नायक जी ने सूचना एवं जनसंपर्क विभाग रांची में सेवा किए हैं निम्न में से, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 149 नंबर, देखिए ये वीवीआई प्रश्न है जो कि आप अगर jssc cgl या फिर 11th jpsc का प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये जो पीडीएफ है नागपुरी कवियों का अभी तक किसी ने नहीं बनाया है, तो बता रहे हैं ये ज़रूर से ज़रूर देखिएगा और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कीजिएगा और बताइएगा उनको देखने के लिए, ठीक है। 149 नंबर प्रश्न क्या कहता है, निम्न में से कौन भगवान एक पूरब के खंड काव्य, जो खंड काव्य है वो भगवान एक पूरब के, यह एक खंड काव्य है जो कि 1857 की क्रांति पर आधारित है। यह खंड काव्य कौन नागपुरी द्वारा लिखा गया है? ऑप्शन नंबर पहला है मृत्युंजय नाथ शर्मा, दूसरा शारदा प्रसाद शर्मा, तीसरा योगेंद्र नाथ तिवारी और चौथा कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा, शारदा प्रसाद शर्मा जो हैं ये भगवान एक पूरब के जो खंड काव्य हैं इनका यह रचना किए हैं, लिखे हैं, ठीक है। कौन? शारदा प्रसाद शर्मा। याद रखिएगा ये सब बहुत ही ज़्यादा वीवीआई प्रश्न है। 150 नंबर प्रश्न, नागपुरी में लिखा हुआ कौन खंड काव्य जो बिरसा मुंडा पर आधारित है? ऑप्शन नंबर पहला है झारखंड दर्पण, दूसरा भगवान एक पूरब के, तीसरा अठारह सौ सत्तावन विद्रोह और चौथा धरती है रतन बिरसा मुंडा के। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दो भगवान एक पूरब के, जो है बिरसा मुंडा पर भी आधारित है, वह खंड काव्य है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यह आपको कैसा लग रहा है? अगर अच्छा लग रहा हो तो जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। एक सौ इक्यावन, नागपुरी निम्न में से कौन नागपुरी कवि को हिंदी साहित्य रत्न से सम्मानित किया गया है? फिर से क्वेश्चन पढ़ लीजिए। ये हमेशा हम आपसे बताते आए हैं कि आप एग्ज़ाम हॉल में जब भी हों तो आप क्या करें कि क्वेश्चन को कम से कम दो से तीन बार पढ़ें, अदरवाइज जो आप आंसर जानते हैं ना उसका भी गलत करके आ जाइएगा, है ना। तो हड़बड़ कुछ नहीं करना है, आराम से रिलैक्स होके वहाँ देना है और आधा घंटा पहले से आपको गोल घेरा करना है अगर ऑफलाइन एग्ज़ाम हो तब, ठीक है। और ऑनलाइन भी तो वैसे ही करना है। तो हिंदी साहित्य रत्न से सम्मानित निम्न में से कौन नागपुरी कवि हैं? तो ऑप्शन नंबर पहला है बीपी केसरी, दूसरा शारदा प्रसाद शर्मा, तीसरा प्रमोद कुमार राय और चौथा मृत्युंजय नाथ शर्मा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर चार, यानी कि मृत्युंजय नाथ शर्मा को ही हिंदी साहित्य रत्न से सम्मानित किया गया है, ठीक है। एक सौ बावन नंबर क्वेश्चन, इंद्रनाथ निम्न में से कौन नागपुरी कवि कर उपनाम हके? ये देखिए, इसको नोट कर लीजिएगा। ऑप्शन नंबर पहला है प्रफुल्ल कुमार राय, दूसरा नईमुद्दीन मिर्दाहा, तीसरा महंत घासी और चौथा अनुप राय। तो ऑप्शन नंबर जो है चार हो जाएगा इसका। अनुप राय का जो नाम है इंद्रनाथ नाम है। ये सब नोटिस करके रखिएगा, अपने बुक में भी नोट कर लीजिएगा, लिख लीजिएगा। हाँ चलिए एक सौ तिरपन नंबर प्रश्न क्या कहता है, निम्न में से कौन विद्वान चाईबासा से संबंधित आहे? चाईबासा जो है जिला से संबंधित आए है। तो ये बताइए कि चाईबासा से कौन नागपुरी कवि संबंधित है? ऑप्शन नंबर पहला है धनीराम बख्शी, दूसरा हनुमान सिंह, तीसरा पीटर शांति नौरंगी और चौथा योगेंद्र नाथ तिवारी। तो ऑप्शन नंबर जो है पहला धनीराम बख्शी का जो संबंध है चाईबासा जिला से है, ठीक है। यहाँ देखिए एक सौ चौवन नंबर क्या कहता है प्रश्न, nagpuri kavi शकुंतला मिश्र, nagpuri kavi शकुंतला मिश्र निम्न में से कौन से क्षेत्र में काम किए थे? nagpuri kavi शकुंतला मिश्र जो है निम्न में से कौन से क्षेत्र में काम किए थे? तो ऑप्शन नंबर पहला है आकाशवाणी केंद्र रांची, दूसरा उपन्यासकार और तीसरा है दोनों और चौथा ऑप्शन नंबर है कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, यानी कि ये आकाशवाणी केंद्र में भी कार्य किए थे जो शकुंतला मिश्र हैं और उपन्यासकार भी थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
155 नंबर क्वेश्चन, नागपुरी के महान कवि, नागपुरी के महान कवि डॉक्टर श्रवण कुमार गोस्वामी निम्न में से कौन नागपुरी कवि को प्रेमचंद जैसन, प्रेमचंद जैसन उपन्यासकार माने हैं? एक बार क्वेश्चन फिर से पढ़ लीजिए। नागपुरी के महान कवि डॉक्टर श्रवण कुमार गोस्वामी निम्न में से कौन नागपुरी कवि को प्रेमचंद, ठीक है, ये भी साहित्यकार ही हैं, जैसन उपन्यासकार माने हैं, है ना। तो ऑप्शन नंबर पहला है साला प्रसाद शर्मा, दूसरा शकुंतला मिश्रा, तीसरा बाल मुकुंद बड़ाइक और चौथा प्रफुल्ल कुमार। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 2 शकुंतला मिश्र को ये जो है डॉक्टर श्रवण कुमार गोस्वामी प्रेमचंद जैसन उपन्यासकार माने हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 156 नंबर, nagpuri kavi डॉक्टर रोज केरकेट्टा के निर्देशन में निम्न में से, निम्न में से कौन नागपुरी कवि अपना शोध प्रस्तुत किया है? ये सब वीवीआई प्रश्न है, है ना, ये सब वीवीआई प्रश्न है। चलिए फिर से, nagpuri kavi डॉक्टर रोज केरकेट्टा के निर्देशन में निम्न में से वह कौन नागपुरी कवि हैं जो अपना शोध प्रस्तुत किए हैं? तो ऑप्शन नंबर पहला है कुमार सुरेश सिंह, दूसरा चंद्रदेव सिंह, तीसरा डॉक्टर सत्या गुप्ता और चौथा खालिद अहमद। तो सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर जो है 4 खालिद अहमद है जो, ये जो क्या है डॉक्टर रोज केरकेट्टा के निर्देशन में यह अपना शोध प्रस्तुत किए हैं, यानी कि जो भी विषय हो, जो भी ये नागपुरी में विषय लिए हो, उन पर यह शोध किए थे, ठीक है। निम्न में से एक सौ सत्ता, एक सौ संतावन नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन नागपुरी कवि भारतीय प्रशासनिक अधिकारी के रूप में देखा गया है? कौन नागपुरी कवि को जो है भारतीय प्रशासनिक अधिकारी के रूप में देखा गया है? ऑप्शन नंबर पहला है डॉक्टर कृष्णचंद्र टुडू, दूसरा डॉक्टर द्वारका प्रसाद सिन्हा, तीसरा डॉक्टर रोज केरकेट्टा और चौथा ऑप्शन नंबर जो है डॉक्टर पीटर शांति नौरंगी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 2 डॉक्टर द्वारका प्रसाद सिन्हा इसका सही आंसर हो जाएगा, जो भारतीय प्रशासनिक अधिकारी के रूप में यह कार्य किए हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट 158 नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन nagpuri kavi पीटर शांति नौरंगी व्यक्तित्व एवं कृतित्व पर शोध किया है? ऑप्शन नंबर पहला है भुवनेश्वर अनुज, दूसरा उपेंद्र पाल नहन, तीसरा विश्वेश्वर प्रसाद केसरी और चौथा श्रवण कुमार गोस्वामी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 4 श्रवण कुमार गोस्वामी जो है पीटर शांति नौरंगी के व्यक्तित्व और कृतित्व पर शोध किए हैं, ठीक है। तो आप मुझे यह बता दीजिए कि जो उपेंद्र पाल नहन है ना, उपेंद्र पाल जो नहन है, नागपुरी बनकेवरा भाग 1 के कौन सा कहानी या लिखे हैं या फिर कौन से कविता लिखे हैं, ये कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। देखते हैं आप लोग कमेंट करते ही नहीं हैं, या तो आप वीडियो पूरा नहीं देख रहे होंगे, या फिर आप कमेंट करते नहीं हैं, या फिर करना चाहते नहीं हैं।
है ना। तो ध्यान से देखिए और अच्छा लगे तो कोई क्वेश्चन पूछते हैं तो उसका आंसर भी दिया कीजिए, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 159 नंबर प्रश्न को देखते हैं हम लोग। nagpuri kavi, nagpuri kavi निम्न में से कौन नागपुरी कवि धनीराम बख्शी के व्यक्तित्व एवं कृतित्व नामक शोध प्रबंध लिखा है? ऑप्शन नंबर पहला है विश्वनाथ दुबे, दूसरा डॉक्टर रामप्रसाद, तीसरा डॉक्टर श्रवण कुमार गोस्वामी, चौथा कलावती ओहदार। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर जो है इन चारों ऑप्शन में से इसका सही आंसर हो जाएगा विश्वनाथ दुबे। ठीक है, अगर आप अगर पूरे संपूर्ण नागपुरी कवि के बारे में जानना चाहते हो तो आप पार्ट 1 और पार्ट 2 वीडियो जरूर देख लेंगे, है ना। उनमें जितने भी VVI जो एक्चुअली जितने भी प्रश्न आते हैं ना नागपुरी कवियों से, वो सारा क्वेश्चन बना दिए गए हैं। कुछ कुछ और हैं जो बीच बीच में आते रहेंगे, ठीक है। अभी तो जो अगला सेट आएगा नागपुरी लोक संगीत का जो टोटल होगा, है ना, और आपका पूरा cgl का प्रिपरेशन इस चैनल पे करा दिया जा चुका है, तो आप उसे ज़रूर देखें और अपने जीवन को सफल बनाएं। और एग्ज़ाम भी तो निकालना है ना। चलिए 160 नंबर प्रश्न है, नागपुरी क्षेत्र में नागपुरी गीतों की रचना नामक शोध प्रबंध निम्न में से किस विश्वविद्यालय में प्रस्तुत किया गया है? कि यहाँ देखिए एक वर्ड छूट गया है, मिसप्रिंटिंग हो जाता है। यहाँ किस विश्वविद्यालय में प्रस्तुत किया गया है और यह किसके द्वारा किया गया है, है ना। तो ऑप्शन नंबर पहला जो है संत कोलंबस विश्वविद्यालय, दूसरा संत जेवियर। यहाँ क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आप लोग ध्यान दीजिए क्वेश्चन पर। नागपुरी गीतों की रचना नामक जो नागपुरी गीत होता है ना, वो रचना पर शोध किया है ना, वो किस विश्वविद्यालय से किया है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। ऑप्शन नंबर पहला है उसमें किसमें प्रस्तुत किया है। ऑप्शन नंबर है पहला संत कोलंबस विश्वविद्यालय, दूसरा संत जेवियर, और जो तीसरा है बहुत छोटा है, यहाँ देखिए कोल्हान विश्वविद्यालय, और चौथा ऑप्शन नंबर निम्न में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर 3 यानी कि कोल्हान विश्वविद्यालय में प्रस्तुत किया गया था क्या, नागपुरी गीतों की रचना जो शोध किया गया है। ठीक है, चलिए एक सौ अस्सी, एक सौ इकसठ नंबर प्रश्न देखते हैं। निम्न में से कौन नागपुरी कवि जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग का अध्यक्ष रहे हैं? निम्न में से कौन नागपुरी कवि जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग कर अध्यक्ष रहे हैं? ऑप्शन नंबर पहला है गिरिधारी राम गोंझू, दूसरा विश्वेश्वर प्रसाद केसरी, तीसरा डॉक्टर कुमारी वासंती और चौथा सभी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 3 जो है चार, सॉरी यहाँ चार, ऑप्शन नंबर 4 है, देखिए 3 नहीं होगा, यहाँ ऑप्शन नंबर 4 यानी कि तीनों जो हैं ये जनजातीय क्षेत्र एवं भाषा विभाग के अध्यक्ष रह चुके हैं। तो इस बात पर ध्यान देंगे। एक्चुअली 3 भी है, 2 भी है, 1 भी है, तो इसमें कोई गलती नहीं है, है ना। एक्चुअली यहाँ सभी थे, मेरे माइंड में था कि नहीं डॉक्टर कुमारी बसंती, लेकिन फिर ऊपर देखे तो पता चला नहीं नहीं ये तो सभी लोग हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 162 नंबर, निम्न में से कौन नागपुरी कवि को भीष्म पितामह की उपाधि देल गेल हके, है ना। यानी कि निम्न से ऐसे कौन नागपुरी कवि है ना जिन्हें भीष्म पितामह, जो हमारे महाभारत के भीष्म पितामह, मतलब कि ऐसा उनको उपाधि दिया गया है, है ना। तो ऐसा उपाधि, ऐसे वह महान नागपुरी कौन है जो भीष्म पितामह इतने बड़े जो हैं उनका उपाधि उनको मिला है। तो देख लीजिए, ऑप्शन नंबर पहला है प्रफुल्ल कुमार राय, दूसरा पीटर शांति नौरंगी, तीसरा पंडित योगेंद्र नाथ तिवारी और जो चौथा है रघुनाथ नृपति, है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 3 पंडित योगेंद्र नाथ तिवारी को ही भीष्म पितामह का उपाधि मिला है, है ना। ये सब VVI प्रश्न है, ये आप लोग जरूर देख लेंगे, ठीक है। और जो है पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 नागपुरी कवि का करा दिया जा चुका है, और भी जितने आते रहेंगे वीडियो ना वो टोटल करा दिए जाएंगे आपके, है ना। ये जो सीरीज चल रहा है ये पूरे सीरीज को अवश्य देखें, आपके CGL में बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होने वाला है, है ना। जब CGL exam देकर आइएगा ना उसके बाद बोलिएगा, AD Jharkhand classes को देख लीजिएगा। निम्न में से कौन नागपुरी कवि को विद्यापति कहल जाला? निम्न में से कौन नागपुरी कवि को विद्यापति कहल जाला? ऑप्शन नंबर पहला है उमेश नंद तिवारी, दूसरा रघुनाथ नृपति, तीसरा बेनीराम महता, चौथा कोई नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 163 का 4, यानी कि इसमें से कोई नहीं होगा। ये होगा 4 या फिर 3 या फिर रघुनाथ। बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा? आप लोग को बताना है इसका आंसर। कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा, है ना। कमेंट सेक्शन में इसका आंसर मुझे बोलिएगा जरूर कि बेनीराम महता को बोला जाता है कि इसका आंसर कोई नहीं होगा। जल्दी बताइए ये दोनों में से कौन होगा। नेक्स्ट 164 नंबर देखिए, नागपुरी भाषा कर पहिल व्याकरण निम्न में से कौन नागपुरी कवि कर ले है या फिर लिख ले है? तो ऑप्शन नंबर पहला है पीटर शांति नौरंगी, दूसरा योगेंद्र नाथ तिवारी, तीसरा E.H. Whitley और चौथा शारदा प्रसाद शर्मा। तो इसका जो आंसर है ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा, यानी कि E.H. Whitley के द्वारा जो पहल व्याकरण लिखा गया है, रचित किया गया है, ठीक है। तो चलिए 165 नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 165 नंबर देखते हैं हम लोग। नागपुरी कवि सुनीता कुमार चटर्जी निम्न में से किस लिए जाने जाते हैं? ऑप्शन नंबर पहला है नाटककार, दूसरा निबंधकार, तीसरा भाषा वैज्ञानिक और चौथा सभी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर 3, यानी कि यह जो है सुनीता कुमार चटर्जी भाषा वैज्ञानिक हैं। क्या है? यह भाषा वैज्ञानिक हैं, ठीक ना।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 166 नंबर प्रश्न देखते हैं। नागपुरी के महान कवि डॉक्टर गिरधारी राम गोंझू, इनकर उपनाम का है के ये आप लोग बताइए, ठीक है। ये एस डब्ल्यू है। और कौन नागपुरी व्याकरण को यह सबसे प्रमुख मानते थे, है ना, कौन? ये डॉक्टर गिरधारी राम गोंझू जो है कौन नागपुरी व्याकरण को सबसे प्रमुख व्याकरण यह मानते थे? ऑप्शन नंबर पहला है नागपुरी व्याकरण, दूसरा नागपुरी सदानी व्याकरण, तीसरा नागपुरी जो भाषा का संक्षिप्त व्याकरण परिचय, या फिर चौथा व्याकरण नागपुरी सदानी बोली कर व्याकरण। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 4 जो है व्याकरण नागपुरी सदानी बोली कर व्याकरण, इसका जो है सही आंसर हो जाएगा 166 का, है ना। चलिए अब हम लोग 167 नंबर प्रश्न देखते हैं। चलिए तो 167 नंबर प्रश्न की ओर चलते हैं। नागपुरी कवि श्रवण कुमार गोस्वामी कर सबसे बड़ चर्चा निम्न में से कौन क्षेत्र में है? श्रवण कुमार गोस्वामी का मतलब कि सबसे बड़ा चर्चा, सबसे ज़्यादा इनका जो चर्चा हुआ है किस क्षेत्र में हुआ है? तो ऑप्शन नंबर पहला है पहला शोध प्रस्तुत करने वाले, व्याकरण रचना करने वाले, तीसरा नाटककार भी हैं, या फिर इसका आंसर हो जाएगा चारों। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? 167 का ऑप्शन नंबर जो 4 है, यानी कि इनमें सभी हो जाएगा। ये शोध, पहला शोध प्रस्तुत करने वाले भी थे, यह व्याकरण के रचना भी किए हैं और यह नाटककार भी हैं, यानी सभी हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। 168 नंबर देखते हैं। नागपुरी सदानी बोली का व्याकरण निम्न में से कौन नागपुरी के द्वारा लिखा गया है? ये आप पहले जान चुके हैं, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर पहला है डॉक्टर सत्या गुप्ता, दूसरा सत्येंद्र गुप्ता, तीसरा पीटर शांति नौरंगी और चौथा ऑप्शन नंबर कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 3 पीटर शांति नौरंगी के द्वारा ये जो लिखा गया है बुक सदानी बोली कर व्याकरण, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 169 नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन nagpuri kavi को पालकोट, कौन nagpuri kavi पालकोट राजघराने से संबंधित रखते थे, है ना। ऑप्शन नंबर पहला रामेश्वर राय, दूसरा विश्वेश्वर प्रसाद केसरी, तीसरा लाल रण विजयनाथ सहदेव लाल, तीसरा जगमोहन नाथ महादेव। तो इन चारों में से इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 3 लाल रण विजयनाथ सहदेव लाल इसका आंसर हो जाएगा, जो कि पालकोट राजघराने से यह संबंधित थे और संबंध रखते थे, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 170 नंबर प्रश्न को देखते हैं हम लोग। 170 नंबर प्रश्न क्या कहता है? पांडे दुर्गानाथ राय का संबंध कौन क्षेत्र से है? मतलब जो पांडे दुर्गानाथ राय हैं, अगर इनके बारे में पूरा जानना हो तो जरूर पार्ट 1 देख लें, ठीक है। सब कवि के बारे में बता दिया गया है। और अभी तक आपने अगर इनका क्लास देखना है ना, नागपुरी कवियों का क्लास, ये तो mcq जो भी सीरीज चल रहे हैं mcq का चल रहा है ना, जो भी क्लास देखना है टोटल क्लास nagpuri kavi का हो गया, या फिर तो वीडियो आप जो डिस्क्रिप्शन में है ना लिंक दिया हुआ है, या फिर प्लेलिस्ट में जाइए ad Jharkhand classes का, तो उसमें सारा वीडियो आपको दिखेगा, ठीक है।
तो यह सब वीडियो अवश्य देखें। तो इनका संबंध कौन से क्षेत्र से है, चलिए ये देख लेते हैं। पहला ऑप्शन नंबर है प्रधानाध्यापक, दूसरा नागपुरी प्रचारणी सभा के अध्यक्ष हैं, तीसरा आकाशवाणी केंद्र रांची से हैं, या फिर चौथा इसका कोई नहीं आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो 3 है, जो पांडे दुर्गानाथ राय हैं, ये आकाशवाणी केंद्र रांची से संबंधित बहुत ज़्यादा थे, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 171 नंबर प्रश्न है, क्या कहता है यह जो है, निम्न में से कौन नागपुरी कवि को गीत संगीत के क्षेत्र में विक्रमशिला विद्यापीठ भागलपुर से सम्मानित किया गया है, है ना। गीत संगीत के क्षेत्र में विक्रमशिला विद्यापीठ भागलपुर से सम्मानित किया गया है। ऑप्शन नंबर पहला है शारदा प्रसाद शर्मा, दूसरा कलावती ओहदार, तीसरा पीटर शांति नौरंगी और चौथा पांडे दुर्गानाथ। तो बताइए इन चारों में से इसका सही आंसर कौन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर जो 4 है पांडे दुर्गानाथ राय, जो है कि इनको जो है ये ऐसे नागपुरी कवि हैं, ऐसे महान कवि हैं जिनको गीत संगीत के क्षेत्र में विक्रमशिला विद्यापीठ भागलपुर से सम्मानित किया गया है, है ना। चलिए, नागपुरी कवि मन्मथ नाथ शर्मा कौन से क्षेत्र से संबंधित है? ऑप्शन नंबर पहला नाटककार, दूसरा निबंधकार, तीसरा कहानीकार और चौथा गीतकार। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4, यानी कि जो मन्मथ नाथ शर्मा थे, जो नागपुरी कवि हैं, वह गीतकार थे, है ना। गीत बहुत रचना किए हैं, गीत बहुत गाए हैं, यही इनके बारे में कहा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? 173 नंबर प्रश्न क्या बोल रहा है? निम्न में से कौन नागपुरी कवि कर गांव सहजीना है? वाह, what a question. शायद इसका एक बार हो चुका है, है ना, एक बार पार्ट 1 में ये ध्यान से नहीं है, शायद ये हम लिख चुके हैं, ये जो प्रश्न है ना लिख चुके हैं, लेकिन देख लीजिए क्या है, 2 मिनट 1 सेकंड लगेगा, है ना, मतलब कि 5-10 सेकंड लगेगा, पूरा वीडियो देख लीजिएगा, है ना। ऑप्शन नंबर पहला है पीटर शांति नौरंगी, दूसरा योगेंद्र नाथ तिवारी, तीसरा डॉक्टर सत्यागुप्त, चौथा दीर्घपाल राम देवघरिया। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4, दीर्घपाल राम देवघरिया का जो गांव का नाम है वो सहजीना है। हाँ, 174 जो है, निम्न में से कौन नागपुरी कवि नागपुरी गीतों में श्रृंगार रस नामक शोध प्रबंध प्रस्तुत किया है? ऑप्शन नंबर पहला है श्रवण कुमार गोस्वामी, दूसरा देवेंद्र प्रसाद, तीसरा विश्वेश्वर प्रसाद केसरी और चौथा गिरधारी राम गोंजू गिरिराज। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 3 विश्वेश्वर प्रसाद केसरी जो है नागपुरी गीतों में श्रृंगार रस नामक शोध प्रस्तुत किया है। कौन? विश्वेश्वर प्रसाद केसरी ने, ठीक है। अरे नागपुरी गीतों में श्रृंगार रस नामक शोध प्रस्तुत कौन किया है? विश्वेश्वर प्रसाद केसरी। ये सब याद रखिएगा।
कुछ कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो रट जाने पड़ते हैं, तो इसमें भी सारा रटना नहीं है, बस देखते जाइए। लेकिन हाँ, कवि के बारे में कम से कम 3 से 4 क्वेश्चन आएगा ही, तो इससे आप जरूर देख ले वीडियो को। नागपुरी भाषा कर निम्न में से कौन नागपुरी कवि को सबसे बड़ कहानीकार कहल जाएला? ऑप्शन नंबर पहला है सविता केसरी, दूसरा शारदा प्रसाद शर्मा, तीसरा प्रफुल्ल कुमार राय और चौथा क्षितिज कुमार राय। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 प्रफुल्ल कुमार राय को नागपुरी कवि का सबसे बड़ कहानीकार कहल जाएला, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। मुझे पता है कि आपको ये सब जो सेट है बहुत अच्छा लग रहा होगा, अगर थोड़ा सा जाहिर कर देने में क्या होता है, मुझे खुशी मिलती है, है ना। चलिए, निम्न में से कौन नागपुरी कवि जो है नागपुरी लोकोक्ति और मुहावरे पर किताब प्रकाशित किया है? ऑप्शन नंबर पहला है उदय नारायण तिवारी, दूसरा सुखदेव साहू, तीसरा अशोक सारंगी और चौथा हरीश कुमार चौरसिया। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 हरीश कुमार चौरसिया जो हैं, यह कौन से लिखे हैं? नागपुरी लोकोक्ति और मुहावरे पर किताब प्रकाशित किए हैं कौन? हरीश कुमार चौरसिया, है ना। 177 नंबर देख लीजिए, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग से निम्न में से कौन नागपुरी कवि पहिल शोध करता है और शोध विषय है नागपुरी भाषा, यानी कि नागपुरी भाषा पर पहिल शोधकर्ता कौन है? ऑप्शन नंबर पहला है शकुंतला मिश्र, दूसरा भुवनेश्वर अनुज, तीसरा गिरधारी राम गोंजू और चौथा सुधीर कुमार राय, है ना। चलिए यहाँ देखते हैं, ये थोड़ा सा रिपीटेशन हो गया है। 178 नंबर प्रश्न देखते हैं। हाँ, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 177 का ऑप्शन नंबर जो 4 है इसका आंसर हो जाएगा सुधीर कुमार राय को क्या कहा जाता है? पहिल शोधकर्ता कहा जाता है, नागपुरी भाषा का शोधकर्ता है, यहाँ याद रखिएगा, है ना। चलिए, निम्न में से कौन nagpuri kavi के विकास में मुस्लिम साहित्यकारों का योगदान है? ऑप्शन नंबर पहला है मोहम्मद अमित, मोहम्मद जालिम अंसारी, तीसरा खालिद अहमद या फिर चौथा सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा क्या? ऑप्शन नंबर 3 खालिद अहमद। एक खाली क है, द नहीं है, क है, है ना, द के जगह पर। और बताइए ना कि ये तालाबी स के जगह पर नागपुरी में क्या चीज़ उपयोग एक पर किया जाता है, अब यह के जगह पर नागपुरी में क्या किस जगह पर उपयोग किया जाता है, यह भी आप बताएंगे, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्न में से कौन नागपुरी साहित्यकार हिंदी व्याख्या के रूप में व्याख्याता के रूप में योगदान दिया है, है ना। ऐसे कौन से नागपुरी हैं जो हिंदी व्याख्याता के रूप में व्याख्याता का रूप में योगदान दिए हैं? तो आप मुझे बताइए। ऑप्शन नंबर पहला है गिरधारी राम, दूसरा सुधीर कुमार राय, तीसरा विश्वेश्वर प्रसाद केसरी और चौथा सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 विश्वेश्वर प्रसाद केसरी जो हैं नागपुरी साहित्य का जो हिंदी व्याख्या के रूप में उसका व्याख्या किए हैं, ठीक है, हिंदी व्याख्या के रूप में उसका व्याख्या किए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, 180 नंबर क्वेश्चन है।
निम्न में से कौन नागपुरी कवि नागपुरी गीतों की संरचना शोध प्रबंध प्रस्तुत प्रबंध का निर्देशन किया है, है ना? नागपुरी गीतों की संरचना शोध प्रबंध निर्देशन किया है। ऑप्शन नंबर पहला है धनीराम बख्शी, दूसरा रघुनाथ निरपति, तीसरा प्रफुल्ल कुमार राय और चौथा जो है कुमारी वासंती। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4, कुमारी वासंती के द्वारा नागपुरी गीतों का संरचना पर शोध प्रस्तुत किया गया है। ठीक है, आप कंफ्यूज ना होइएगा, पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 तीनों देख लीजिएगा और ये तीनों को मिलाकर मैराथन क्लास भी आने वाले हैं नागपुरी कवि का, तो वो भी वीडियो देख लीजिएगा या तो, है ना, एक ही वीडियो में सारा कंप्लीट। चलिए 181 नंबर प्रश्न देखते हैं। निम्न में से वह कौन नागपुरी कवि हैं जो नागपुरी लोक साहित्य पर शोध प्रस्तुत किया है? नागपुरी लोक साहित्य यहाँ बता रहा है, उस पर शोध प्रस्तुत किया है, शोध, है ना। ऑप्शन नंबर पहला उमेश नंद तिवारी, दूसरा गिरधारी राम गोंझू, तीसरा भुवनेश्वर अनुज और चौथा कोई नहीं। हम लोग इसका आंसर सबको ही जानते हैं, पढ़ भी रहे हैं। ऑप्शन नंबर 3 जो नागपुरी लोक साहित्य हम लोग पढ़ रहे हैं अभी भुवनेश्वर अनुज का, जो कि jssc, cgl और भी 12th level, 10th level जितने भी एग्जाम आते हैं उसके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कॉमन है। अगर आपको इसका नागपुरी लोक साहित्य का जो भुवनेश्वर अनुज के द्वारा लिखा गया है, अगर आप इस बुक को पढ़ने के झंझट से दूर होना चाहते हैं तो आइए वन लाइनर और mcq इससे मिलिए ad Jharkhand classes से। और कुछ दिन में बुक भी पब्लिश होने वाला है, है ना। कुछ चीज़ का हम वेट कर रहे हैं, बस वो चीज़ हो जाए उसके बाद बुक पब्लिश होगा। बुक तो, बुक तो जल्दी पब्लिश होगा ही। जो नागपुरी लोक साहित्य जो ये वन लाइनर mcq है, और भी उसमें क्वेश्चन ऐड किए जाएंगे, जितने भी सेट हो रहे हैं उसका क्वेश्चंस ऐड किए जाएंगे, तो बहुत सारे क्वेश्चंस ऐड होंगे और वो भी बुक है ना, वो भी आएंगे ही आएंगे, है ना। चलिए 182 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। nagpuri kavi, nagpuri kavi पंडित मृत्युंजय नाथ शर्मा व्यक्तित्व एवं कृतित्व पर निम्न में से कौन नागपुरी कवि ने इनका जो व्यक्तित्व है कृतित्व पर शोध किया है, है ना, उनके शोध के बारे में कौन लिखा है? ऑप्शन नंबर पहला है दिनेश कुमार चौरसिया, दूसरा प्रणव मुखर्जी और तीसरा अशोक सारंगी और चौथा मनोहर सारंगी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3, यानी कि अशोक सारंगी ने मृत्युंजय नाथ शर्मा के व्यक्तित्व और कृतित्व पर यह शोध प्रस्तुत किए हैं, जो कि हैं अशोक सारंगी, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, लीलाधर, लीलाधर साहूकर गांव निम्न में से कहाँ आए? ऑप्शन नंबर पहला है बांदू, यहाँ बंदू नहीं है बांदू है, है ना, बांदू गुमला, दूसरा कशीरा रांची, तीसरा पोटरो गुमला और चौथा चट्टी लोहरदगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 2, कसीरा रांची में जो है इनका लीलाधर साहूकर गांव है, ठीक है। और अगर जिला से संबंधित है, कौन से जिला से संबंधित है, तो रांची जिला से संबंधित है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, 184 नंबर प्रश्न देखते हैं।
नागपुरी कवि श्री लखन साहू कर निम्न में से कौन से जिला से संबंधित है? जो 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 है ना श्री लखन साहू जो है कौन से जिला से संबंधित है, है ना। देखिए क्वेश्चन पूछ ही दिया। ऑप्शन नंबर पहला है लोहरदगा, दूसरा गुमला, तीसरा रांची और चौथा पलामू। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1 जो है लोहरदगा जनवल एक गांव का नाम है, स्थान है, वहीं इनका जो है यही लखन साहू कर संबंध आए, वही गांव से, वही जिला से, ठीक है। 185 नंबर क्वेश्चन जो यह लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। तो वीडियो को अच्छे से देखिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए और अच्छे से मार्क्स लाइए, है ना। बिकॉज आपका ही, आपका सक्सेस ही, अगर आप सक्सेस हुए तो मेरा जितना भी वीडियो बनाया हुआ है ना वो सक्सेसफुल हो गया समझिए। तो बस आपको सक्सेस होना है, है ना, मेहनत से पढ़ना है, बिकॉज सब इसी से प्रश्न आएंगे, बिकॉज बुक से तो बाहर आते नहीं है। अब बुक का धज्जिया उड़ गया है भाई, नागपुरी लोक साहित्य हो या फिर आंगना हो या फिर बनकेवरा भाग हो, तो आपके पास बचा क्या है? नागपुरी जो है, नागपुरी व्याकरण जो है उसका एक 5 घंटे का क्लास है, 5 घंटे क्लास देख लीजिए, धज्जिया उड़ गया है सब ये का परिभाषा का, संज्ञा में जितने भी नागपुरी परिभाषा सबका धज्जिया उड़ गया है। नागपुरी सेट का जो 5 घंटे का क्लास है उसको देख लीजिए, एकदम आप डिट्टो कहीं नहीं रुकिएगा। बस हाँ, नागपुरी जो व्याकरण है ना वो क्लास देखने के बाद ही सेट लगाइएगा, है ना। तो चलिए, श्री राधे श्याम अग्रवाल कर निम्न में से कौन गांव है? ऑप्शन नंबर पहला चट्टी लोहरदगा, दूसरा भंडरा लोहरदगा, ऑप्शन नंबर तीसरा कसीरा रांची और चौथा पलामू। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर जो 2 है यानी कि भंडरा लोहरदगा में राधे श्याम अग्रवाल कर गांव कर नाम हके। ये वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो ज़रूर वीडियो को देखिएगा, है ना। और इसका आंसर की देख लीजिए, यहाँ है, है ना, और भी है तो ये देख लेंगे, ठीक है, यहाँ है नेक्स्ट पेज में। तो यहाँ देख लीजिए, कभी अपने आप को थका हुआ हारा हुआ कभी मत मानिएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा। ये सब पीडीएफ में देते हैं, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चल के समंदर भी आएगा। इसलिए दोस्तों मेहनत करने से नहीं कतराना है, अपने एकदम गर्दा उड़ाकर मेहनत कीजिए। बस जो है यही 1-2 महीना है, एकदम गर्दा उड़ाकर, अगर डेट भी चेंज होता है cgl का तो 1-2 महीना के बाद होगा ही होगा। तो देखिए यहाँ आप लोग जो हैं बस एकदम मेहनत जम के कीजिए, ठीक ना। धन्यवाद वाचिंग फॉर this video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर जरूर जो आपको कुछ प्रॉब्लम हो या फिर कुछ पूछना हो तो कमेंट जरूर करें। और हाँ, जो प्लेलिस्ट है ना, प्लेलिस्ट में आपका टोटल नागपुरी का सेट जो फ्री क्लास कराया गया है वो आप प्लेलिस्ट में अभी देगा, उसको देख लीजिएगा। धन्यवाद वाचिंग फॉर this video.